इतना मानसिक गुलाम तो देश को अंग्रेज भी नहीं बना पाए जितना ये लोग बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। ये सबसे खतरनाक दौर चल रहा है देश का। महिला सशक्तिकरण, फलाना सशक्ति, कुछ भी नहीं है, ढकोसला है। और ईडी इस तरह से काम कर रहा है, ये संस्थाएँ इस तरह से काम कर रही है जैसे किसी नवाब के लठैत हों। ईडी स्वतंत्र नहीं है, न इलेक्शन कमीशन स्वतंत्र है। अब देश में कोई एजेंसी स्वतंत्र नहीं बची है। देश को भ्रमित करने की, देश के लोगों का वॉश आउट करने की कि बदनाम करो इनको, इतना बदनाम कर दो कि लोग इनको वोट ना दें, बिना सोचे समझे कानून पास कर दिया। इन्होंने सोचा कोई जो करना वो कर दो चुपचाप, इसीलिए लोगों को सस्पेंड कर दिया। और उधर जाके बन रहे ठेकेदार राम राज्य के, ना राम राज्य था ना है ना रहेगा। तुमने कानून लिखित में बनाए, आश्वासन मुंह जुबानी दे रहे, किसी के बाप की दुकान है क्या ये देश?
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट में। जिस तरीके से सबको 2024 लोकसभा चुनाव का इंतज़ार था, तो वही 2024 आ गया है, लेकिन साथ ही साथ यह भी देखने को मिल रहा है कि ईडी भी अब, अ, वापस से, अ, स्ट्रांग हो गई है और वापस जो है फिर से ये कहा जा रहा है कि जो भाजपा सरकार है उसके द्वारा ईडी दोबारा भेजी जा रही है। जिस तरीके से ईडी का समन जो KEJRIWAL के पास आ चुका है, वहीं दूसरी तरफ KEJRIWAL ये कह रहे हैं कि ये सब भाजपा की साजिश है और मुझे 2024 लोकसभा चुनाव के जो प्रचार है उसको करने से रोका जा रहा है। इसी चीज़ पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं बलराज सिंह मलिक जी, जो एडवोकेट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के। सर, इसमें क्या कहेंगे? अरविंद KEJRIWAL कह रहे हैं कि उनको रोका जा रहा है जो प्रचार करने से, जो 2024 का लोकसभा चुनाव है।
हम्म, ये बिल्कुल वो सही कह रहे हैं बात, इसमें कोई दो राय नहीं। प्रचार प्रसार के लिए रोकने की कोशिश है और ईडी इस तरह से काम कर रहा है, ये संस्थाएँ इस तरह से काम कर रही है जैसे किसी नवाब के लठैत हों। ये सही नहीं है, ये मिसयूज ऑफ द एजेंसीज है, मिसयूज ऑफ द प्रोसेस है, ये बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि इलेक्शन से पहले और देश के जो हालात हैं उसमें कम से कम और ख़ास तौर पे अपोजिशन के लीडरों को इसमें टारगेट बनाया जा रहा है। ये लोग ना तो कहीं भागने वाले, ये देश भी यही है, एजेंसी भी यही है। ये कार्रवाई रोक देनी चाहिए किसी भी सूरत में। ये कार्रवाई नहीं रुकती तो लोगों को इसमें आंदोलन करना चाहिए और एक अहि-, अहिंसक तरीके से और संविधान के दायरे में रह के इस बात का विरोध करना चाहिए और जनता को साथ देना चाहिए ऐसे सभी नेताओं का।
जहाँ कहा जाता है कि ईडी स्वतंत्र है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ विपक्ष कह रहा है कि ईडी भाजपा के कहने से चलती है।
हम्म। इसमें कोई दो राय नहीं, ईडी स्वतंत्र नहीं है, ना इलेक्शन कमीशन स्वतंत्र है। अब देश में कोई एजेंसी स्वतंत्र नहीं बची है, जो हालात जो बता रहे हैं, क्योंकि देश पागल नहीं है, किसी के कहने से स्वतंत्र मान लेगा ऐसा नहीं है। देश की जनता सब समझ रही है, सबको पता है कि कोई भी स्वतंत्र नहीं बचा। कागज में स्वतंत्रता है, मगर जो आदमी बैठे हुए हैं वो स्वतंत्र उसको बनाए रखने में फेल हुए हैं, नाकामयाब रहे हैं और यही दिखाई देता है हर जगह, ईडी हो या आईटी हो या कुछ और एजेंसी, सीबीआई हो। सीबीआई को तो पहले ही तोता बोल चुकी है सुप्रीम कोर्ट। तो ये के सारे के सारे, और इसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की अग्नि परीक्षा चल रही है देश में कि ये लोगों के फंडामेंटल राइट और इस देश के संविधान को बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे, या इमरजेंसी की तरह से बिल्कुल अपने आप को नेस्तानबूद करके दिखाएंगे देश के सामने। अब ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट बिल्डिंगों में नहीं होती, या संविधान में सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट वहाँ नहीं है, इसको चलाने वाले तो लोग हैं जो जज के रूप में बैठे हुए हैं, वो कहीं दबाव में हैं। जस्टिस कौल जो अभी सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुए, उन्होंने खुद कहा जो मेजोरिटी की सरकार है उसमें कहीं ना कहीं कोर्ट दबाव में होती है, यानी हम दबाव में फील करते हैं। जब एक जज ऐसा बोल रहा है तो ये तो बड़ी गड़बड़ है ना, डरना नहीं चाहिए। जजों को इतनी तनख्वाह देते हैं, इतनी सेफ्टी और सिक्योरिटी देते हैं, उसके बावजूद इस तरह की बात करना जस्टिस कौल का भी, इससे तो जाहिर होता है। और लोग कह भी रहे हैं कि काफ़ी सारे जजेस इस तरह से हैं जिनको लोग गोदी जज कह रहे हैं, जो कि उनके सामने केस आने से और सरकार के खिलाफ कोई केस हो तो लोग पहले ही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इसमें होना कुछ नहीं, सरकार का कुछ नहीं बिगड़ना, बयानबाजी चलेगी कोर्ट की और अल्टीमेटली फैसला सरकार के हाथ में आएगा या लिंगर ऑन किया जाएगा, लंबा किया जाएगा मुकदमे को। ये तो सिचुएशन हो गई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की इस देश में। ये बड़ी दयनीय स्थिति है देश के लिए और इसमें देश के लोगों को अब ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि मीडिया भी पूरा का पूरा गोदी मीडिया हो चुका है। वो खाली इस तरह से लगा हुआ है जैसे किसी सरकार का प्रचार प्रसार करने में और सरकार को दोबारा बनाने का एजेंडा उसके पास है, इसके अलावा कुछ काम करता नहीं। तो ये देश के साथ धोखा है, देश के साथ धोखा, देश के अनुरूप काम नहीं करना ही देशद्रोह होता है।
और गोदी मीडिया लगातार ये कह रही है कि अब KEJRIWAL की गिरफ्तारी पक्की है।
गोदी मीडिया जो कह रहा है वो पता नहीं, उसका पता नहीं चलता वो कौन सा एजेंडा चला रहा है। वो देश को भ्रमित करने की, देश के लोगों का वॉश आउट करने की कि बदनाम करो इनको, इतना बदनाम कर दो कि लोग इनको वोट ना दें या इनके साथ ना लगें या इनके फेवर में ना जाएं, कैसे इनसे लोगों को दूर किया जाए। जिन लोगों की थोड़ी समाज में घुसपैठ है, यानी जिनको लोग फॉलो करते हैं, जिन पे कुछ विश्वास करते हैं, उन सारे नेताओं को टारगेट बना रहे हैं लोग, ताकि लोगों को इनसे दूर किया जाए और उनको बदनाम करने का काम उसका ठेका दिया हुआ है मेन स्ट्रीम मीडिया को। मेन स्ट्रीम मीडिया ने ठेका लिया है देश के लोगों को बदनाम करने का, उन लोगों को जो सरकार के खिलाफ बोलते हैं, आवाज़ उठाते हैं सही के लिए, या जो फंडामेंटल राइट की बात करते हैं, या जिसमें लगता है सत्ता के खिलाफ उनकी जो भी गड़बड़ घोटाले वो कर रहे हैं उसके खिलाफ कोई भी बोलता है, या उनके नज़दीक के लोगों के खिलाफ कोई बोलता है, उनको फंसाने के लिए, उनके खिलाफ खबर फैलाने के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया काम कर रहा है। मेन स्ट्रीम मीडिया अब चौथा स्तंभ नहीं है। मेन स्ट्रीम मीडिया एक तरह से ये भी उसके प्रचार प्रसार का निजी एजेंसी हो गई है सत्ता पक्ष के लोगों की। सत्ता से जो उनको आदेश मिलता है उस तरह का वो काम करते हैं।
जिस तरीके से लोकसभा चुनाव नज़दीक है तो 2024 से पहले जो डेढ़ सौ सांसदों को निलंबित कर देना, उसके बाद ये जो हिट एंड रन जो लाए हैं कानून, इस तरीके से लाना और उस पर फिर जो ड्राइवरों का आंदोलन हो जाना और फिर फिर जो सरकार है वो घुटनों पर आ जाती है कि हम इस पर भी जांच पड़ताल करेंगे। तो किस तरीके का ये कहा जा रहा है, राजनीति हो रही है भाजपा सरकार द्वारा कि क्या करने की कोशिश में है?
इससे ये पता चलता है इनका ध्यान राम मंदिर पे तो इतना ज़्यादा है, कहाँ से शीला आ रही है, कहाँ उद्घाटन होना, क्या होना, फलाना होना, और देश के लोगों की ज़िंदगी और से खिलवाड़ करने वाले कानून और उनकी सज़ा बढ़ाने के लिए जो लाखों करोड़ों लोगों के जीवन को प्रभावित करते हैं, पूरा देश ही गाड़ी चलाता है। अब तो लड़कियां भी गाड़ी चलाती है, आदमी हर आदमी गाड़ी चलाता है। उनके लिए कानून बनाने में तो इन्होंने इस तरह की गड़बड़ियाँ करी, बिना सोचे समझे कानून पास कर दिया। इन्होंने सोचा कोई जो करना वो कर दो चुपचाप, इसीलिए लोगों को सस्पेंड कर दिया। और उधर जाके बन रहे ठेकेदार राम राज्य के, ना राम राज्य था ना है ना रहेगा। समाज के राज्य के लिए व्यवस्था है ये। संविधान समाज के राज्य की बात करता है, कोई राम राज्य नहीं, कोई और राज्य नहीं। ये बकवास है, ढकोसला है। इस ढकोसले से बाहर आने के लिए तो लोगों ने इतने जुल्म सहा, अंग्रेजों की सरकारों को बदलने के लिए, देश को आज़ाद कराने के लिए। ये अपने ही लोग अंग्रेजों से ज़्यादा बुरे साबित हो रहे हैं। ये देश को बैकवर्ड बनाना चाहते हैं, मानसिक गुलाम बनाना चाहते हैं। इतना मानसिक गुलाम तो देश को अंग्रेज भी नहीं बना पाए जितना ये लोग बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। इस गुलामी से बाहर आना पड़ेगा और ये सारे के सारे ढकोसले और सारी ऐसी कथा कहानियों से बाहर आना पड़ेगा जो झूठ पे आधारित हैं, जो सच्चाई पे आधारित नहीं, जो एविडेंस पे आधारित नहीं। उनके खिलाफ कोई बोलता तो कहते हैं भावना भड़क गई। अरे ठेका ले रखेगा भावना का? तुम बकवास करते हो, तुम झूठी कथा कहानियां रच के लोगों को मानने में मजबूर करते हो। देश नहीं मानेगा, लोग नहीं मानेंगे। फ्यूचर में इस देश के लोग, संविधान भी ये चाहता था कि अपने लोगों को इतना जागरूक बनाना, चैप्टर चार में जो है, और लोगों की सर, ये सर, सरकार की ड्यूटी है ये कि लोगों को साइंटिफिक टेम्पर का बनाना, वो सोच सकें, चुपचाप किसी बात को माने ना। इस देश से दो ही चीज़ों को हटाने की जरूरत है, मिटाने की जरूरत है, उनके खिलाफ सबको खड़ा होने की जरूरत है। मंडी मानसिकता और फंडी मानसिकता। मंडी मानसिकता है पूंजीवाद की मानसिकता कि पैसे वाला ही पैसे कमाएगा, बाकी लोगों का शोषण होता रहेगा। अब ड्राइवरों ने औकात दिखा दी इस देश के पैसे की भी कि किसी में दम नहीं, आदमी के परिश्रम में दम है। लोग परिश्रम करने वाले परिश्रम नहीं करेंगे तो जीडीपी का गोबर हो जाएगा इस देश में। और उन सब लोगों का जो जेब में पैसे हैं, जिनके बैंकों में पैसे हैं, जो एकत्रित किए हुए हैं काला धन, उनके उस धन में कोई औकात नहीं बचेगी।
लेकिन जो ये ड्राइवर हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं, अब रोक देना चाहिए ना।
मैं एक और बीच में बात बताऊं, वो बात कट जाएगी। मंडी मानसिकता पूंजीवाद की मानसिकता, फंडी मानसिकता आस्था की मानसिकता, जो ढोंग के जरिए लोगों को मानसिक गुलाम बना के फरी फोकट में बिना मेहनत किए, बिना कमाए, बिना पसीना बहाए लगातार खा रहे हैं और फ्यूचर में भी खाने के जुगाड़ बना रहे हैं, वो है फंडी मानसिकता। फंडी मानसिकता और मंडी मानसिकता दोनों से देश को बचाना है और ऐसी मानसिकता के साथ जो लोग हैं उनको चिन्हित करके उनको धराशायी करने की जरूरत है।
और इस पे एक चीज़ है कि ये लोग जो ड्राइवर लोग जो प्रदर्शन कर रहे हैं, अब इन्हें रोक क्यों नहीं देना चाहिए? क्योंकि अब तो सरकार ने बोल दिया कि जांच होगी, तो मतलब अभी क्यों आंदोलन जारी, रोक दे, रोक देना चाहिए ना अब तक तो।
बताते हैं सरकार ने आश्वासन दिया है, और ये आश्वासन का क्या होता है? तुमने कानून लिखित में बनाए, आश्वासन मुंह जुबानी दे रहे, किसी के बाप की दुकान है क्या ये देश? चुपचाप उसको लिखित में ऑर्डर जारी किया जाए, नोटिफाई किया जाए, या जो भी तरीका है उस तरीके से स्पष्ट और अखबारों में आए, इस पावर के तहत इस आदमी ने साइन किए हैं, वो साइन करके वो लेटर बिल्कुल पब्लिश हो सरकारी डॉक्यूमेंट के जरिए, इस तरह से किया जाए। ये बेवकूफ़ बनाने का काम क्यों कर रहे हो? और लोगों को ये ट्रांसपोर्ट CONGRESS की बजाय इस देश के ड्राइवरों की एसोसिएशनों को आगे आना होगा। वो तो व्यापारियों की संस्था है ट्रांसपोर्टर, तो मेहनत मशक्कत करते हैं ड्राइवर लोग, तो ड्राइवरों के प्रतिनिधियों को बिठा के उनसे बात करनी चाहिए, तभी तो स्ट्राइक वापस होनी चाहिए, अदरवाइज स्ट्राइक वापस नहीं होनी चाहिए। लिखित आश्वासन होना चाहिए ऑन रिकॉर्ड सरकारी डॉक्यूमेंट के आधार पे, और ड्राइवर लोगों के बॉडी या जो उनके प्रतिनिधि है, जो स्टेक होल्डर हैं, उनके बीच में उनके साथ वार्ता होनी चाहिए, न कि जेब वाले ऑर्गेनाइजेशन की। तब कोई वो होना चाहिए। और हम सैल्यूट करते हैं देश के ड्राइवरों को, इन्होंने बता दिया देश की जीडीपी अगर कोई है वो जीडीपी लोगों का श्रम और परिश्रम है, लोगों की मेहनत है, ना वो किसी की पूंजी है, ना किसी के बाप की बपौती है। जीडीपी सिर्फ और सिर्फ लोगों के पसीने से बढ़ती है और उन्हीं का शोषण देश में हो रहा है। इसीलिए यहाँ के वो बच्चे जिनके घरों में पोछा कोई और लगाता है, वो बच्चे बाहर में दूसरे देशों में जाके पोछा लगाते हैं, मेहनत करते हैं, क्योंकि वहाँ मेहनत की कमाई अच्छी मिलती है। यहाँ पे तो मेहनत की कमाई नहीं मिलती। इस देश का असली देशद्रोह ये है, मेहनत कशों को इस देश की पूंजी में हिस्सा नहीं मिल रहा और चंद लोग उनका शोषण करके जो अपने आप को धनाढ्य घोषित करते हैं या हाईली टैक्स पेयर बताते हैं, वो एक ढकोसला है। असली टैक्स पेयर, असली टैक्स इस देश के एक एक आदमी के मेहनत में पसीने के जरिए निकलता है, जिनको अनदेखा किया जा रहा है।
जिस तरीके से भाजपा सरकार दावे करती है महिला सुरक्षा के और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देती है, वहीं दूसरी तरफ ये मामला सामने आता है कि जो तीन आरोपी जिन्होंने गैंग रेप किया, बनारस का ये मामला है, वो ये तीन आरोपी भाजपा के IT cell में काम करते थे और जो लड़की है उसने पाँच दिन बाद ही पता लगा लिया था कि आरोपी यही हैं, उसके बाद भी दो महीने बाद उनकी गिरफ्तारी क्यों होती है?
इससे पता चलता है ना लॉ ऑर्डर, देश में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या है, देश में रूल ऑफ लॉ है या रूल ऑफ डिक्टेटरशिप है। इस देश में रूल ऑफ डिक्टेटरशिप चल रहा है, ये संविधान के हिसाब से देश नहीं चल रहा, ये डेमोक्रेसी देश में नहीं चल रही। देश में एक तरह से इमरजेंसी है। इमरजेंसी का इसका मतलब क्या है जब आप सभी संस्थाओं को बंधुआ मजदूर बना लो, उनसे जो चाहो काम करा लो, इस देश के बहुत सारे लोग मैक्सिमम जो सरकारी कर्मचारी के रूप में काम करते हैं, चाहे ईडी में, आईटी में भी करते हैं, सीबीआई में भी करते हैं, बहुत सारे भले आदमी हैं, उनकी आत्मा नहीं मानती गलत काम करने के लिए, मगर ये मिसयूज करते हैं, उनको डराने का काम करते हैं, उनको भी उनको भी जिस तरह से जजों के डॉक्यूमेंट सरकार पास रखती है और जजों पे प्रेशर बना के अपने हक में फैसले लेना चाहती है, उसी तरह इन सारे कर्मचारी अफसरों के डॉक्यूमेंट भी पास रखती है कि कोई हमारी मर्जी से काम नहीं करेगा, जो भी हम गलत कराएंगे तो हम उसकी नौकरी के साथ या उसको जेल में डाल देंगे। इस तरह के कई अधिकारी इस देश में अभी भी जेल में बेचारे सड़ रहे हैं, जो इसी तरह की मानसिकता ने जिनके साथ बदले की भावना के साथ काम किया हुआ है देश में।
तो क्या भाजपा सरकार 2024 की तैयारी कर रही है, मतलब दो महीने बाद उन्हीं आरोपियों को गिरफ्तार कर लेना, तो क्या वोट अपने हाथ में लेना चाह रही है?
बिल्कुल, अब दो महीने के बाद आरोप वो लेना, यहाँ पे खिलाड़ी पहलवानों की गिरफ्तारी एफआईआर भी सुप्रीम कोर्ट के कहने पे दर्ज होना, ये लानत है इस देश में। ये सबसे खतरनाक दौर चल रहा है देश का, जहाँ पे लड़कियाँ और स, महिला सशक्तिकरण, फलाना सशक्तिकरण कुछ भी नहीं है, ढकोसला है। इससे ज़्यादा खतरनाक सिस्टम देश ये अब वाले जो हालात हैं, जिस तरह से लोगों की आवाज़ बिना घोषित इमरजेंसी के बंद हो रही है, लोग बोलने से डर रहे हैं, या जो लोग बोलते हैं उनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है, और इसी देश के लोगों का मिसयूज़ किया जा रहा है। इसी देश के लोग जैसे अंग्रेज करते थे, थोड़े से लोग थे, और इसी देश के अफसरों के कर्मचारियों के जरिए यहाँ के लोगों पे दमन करते थे, पिटाई करते थे, मुकदमे बनाते थे, फांसी तोड़ दिए गए। यहाँ भी वही हो रहा है। इसी देश के कर्मचारी हैं ये, इनकम टैक्स में, ईडी में भी, इलेक्शन कमीशन में भी, ये सारे के सारे बेवकूफ़ उसी तरह के काम करे दबाव में आके, और दबाव में आके इनको नहीं करना चाहिए। इनको हमारा तो गुजारिश है सब ऐसे कर्मचारियों से भी कि मत डरो, डर को ख़त्म करो और सरकार के खिलाफ बोलो। अगर आप लोगों से ज़बरदस्ती कोई काम करा रहे हैं, इनके सहारे का कठपुतली बनने की जरूरत नहीं है देश को।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो सुना आपने इनको जिस तरीके से ये बता रहे हैं, भाजपा सरकार जो एक तरीके से 2024 की तैयारी ही कर रही है। पहले जो डेढ़ सौ सांसदों को निलंबित कर देना, मतलब अगर कोई भी विपक्ष बोलता है उसको निलंबित कर देना, फिर एकदम से हिट एंड रन लॉ को ले आना और फिर ट्रक ड्राइवर का आंदोलन करना, इस तरीके के तमाम मामले सामने आते हैं। उसके बाद जो गैंग रेप हुआ है बनारस में, उसमें भी आईटी सेल में काम करने वाले भाजपा के ये तीनों आरोपी निकलते हैं। तो भाजपा सरकार किस तरीके की राजनीति कर रही है ये तो देखा जा ही सकता है। बाकी 2024 की तैयारी भी है साथ ही साथ। आपकी इस पे क्या राय है हमें ज़रूर बताइएगा।